सीहोर और नर्मदापुरम में भी रेत माफिया बेखौफ हैं। सोमवार रात गरड़िया नाले के पास खनिज चौकी पर कुछ रेत कारोबारियों ने सीहोर के खनिज निरीक्षक संतोष सूर्यवंशी को पुलिस की मौजूदगी में धमकाया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान माफिया अपराधों को दस फीट जमीन में गाड़ने के और बुलडोजर से नेस्तनाबूद करने की बात कहते हैं, तो वहीं दूसरी ओर उन्हीं की विधानसभा क्षेत्र में बदमाश खनिज अधिकारियों को धमका रहे हैं। घटना का वीडियो वायरल हुआ है, जिसमें डंपर चेकिंग के दौरान खनिज इंस्पेक्टर सूर्यवंशी से एक युवक तेज आवाज में बातें कर रहा है। युवक कह रहा है कि होशंगाबाद वालों को समझ रखा है क्या, लड़ना हो ऐसा बताओ, मैं अभी आ जाऊंगा लड़ने के लिए, आपने मेरा नाम क्यों लिया। खनिज इंस्पेक्टर भी कह रहे हैं कि लड़ना हो तो कोई दिक्कत नहीं, आर या पार। मुझे परमार साहब का कॉल आया कि कोई आकाश पांडे की गाड़ी है। खनिज इंस्पेक्टर संतोष सूर्यवंशी ने घटना के बाद से ही कॉल उठाना बंद कर दिया। इस मामले में पुलिस में शिकायत तक नहीं कराई। वहीं इस पूरे मामले में कांग्रेस ने भी तंज कसते हुए शिवराज सरकार पर निशाना साधा है। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के प्रवक्ता नरेंद्र सलूजा ने ट्विटर पर यह वीडियो पोस्ट कर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के विधानसभा क्षेत्र बुदनी के होने का दावा किया है। प्रवक्ता नरेंद्र सलूजा ने दो पोस्ट की, जिसमें लिखा, शिवराज सरकार में होशंगाबाद क्षेत्र में अवैध रेत उत्खनन जोरों पर, रेत माफियाओं के हौसले बुलंद। तो वहीं दूसरी पोस्ट में लिखा, होशंगाबाद के अवैध उत्खनन करने वाले रेत माफियाओं के शिवराज सरकार में हौसले कितने बुलंद हैं। मामा जी के गृह क्षेत्र में अधिकारियों के सामने तेवर देखिए।
समझे? उस दिन उस दिन भी आपके हाथ जोड़े थे मैंने, समझे ना?
मैं तो को
उस दिन भी हाथ जोड़े थे गिट्टी में।
काई के लिए
आप चूतिया समझ रहे हो होशंगाबाद वालों को?
नहीं नहीं, तुम ये होशंगाबाद वाली बात का मत करो।
हाँ नहीं सुना आपने क्या बोला उस दिन? आपने क्या बोला उस दिन? आपने क्या बोला? शुक्ला जी का नाम लेकर बोला आपने, शुक्ला जी का। ये शुक्ला जी का फोन आ गया था, आकाश पांडे आया था।
तू लड़ने आया, लड़ने आया है,
लड़ने नहीं, मैं मेरी गाड़ी निकालने आया हूँ बस।
नहीं आया सर, वो बात कर रहे,
लड़ने आया क्या बता दे,
हाँ
लड़ने नहीं आया सर।
लड़ने आया तो बता।
लड़ना है नहीं, लड़ना है तो वैसे बता दो, मैं अभी आ जाऊंगा, मैं अभी आ जाऊंगा लड़ने के लिए।
नहीं तू बोल रहा है लड़ने आया तो बता दे। नहीं तू बोल रहा है लड़ने के लिए, नहीं तू मेरी तैयार, तू लड़ने के लिए बोल रहा है, तू
हाँ
लड़ने नहीं आया सर वो,
लड़ने के लिए बोल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है,
हाँ हाँ
लड़ने नहीं आया सर वो भी, लड़ना नहीं आया सर वो भी एक।
आर या पार।
अरे साहब सुनो, अरे साहब सुनो, फालतू बात मत करो।
तू बता दे लड़ना है तो तेरे को। तू गिट्टी वाले के लिए तो क्या तो सबकी वो करेगा क्या?
लड़ना नहीं, सबकी आपकी नहीं, फालतू बात मत करो आप।
नहीं नहीं इतना तेवर नहीं दिखाने का।
नहीं, आपने गलती करी उस दिन, आपने मेरा नाम लेके क्या बोला?
सुन,
शुक्ला जी ने फोन करा, आपने मेरा नाम क्यों लिया उस दिन?
तेरी गाड़ी है क्या? तेरी गाड़ी थी क्या? क्या ते, तेरा ही नाम बताया गया कि कोई आकाश पांडे की गाड़ी है?
हाँ,
मुझे परमार साहब का फोन आया, उनने बोले कि कोई आकाश पांडे की गाड़ी है।
आप बोलते हो नहीं, जो जाओ मत साहब।
नहीं देख, मेरे को तेरे।
आजकल अपन खतरनाक मूड में है।
गड़बड़ करने वालों को छोड़ेंगे फोड़ेंगे नहीं, फार्म में है मामा अभी। और तो एक तरफ माफियाओं के खिलाफ अभियान चल रहा है, मसल पावर का, रसूख का इस्तेमाल करके कहीं अवैध कब्जा कर लिया, कहीं भवन तान दिए, कहीं ड्रग माफिया। सुन लो रे, मध्य प्रदेश छोड़ देना, नहीं जमीन में गाड़ दूंगा दस फीट, पता नहीं चलेगा कहीं भी किसे। सुशासन का मतलब जनता परेशान ना हो।